आर्मी, अनंगा सेयो, आप सभी को पता ही है कि हमारे BTS के मेंबर V इतने हैंसम है कि हर कोई उनकी एक जलक पाने के लिए कुछ भी करने को तयार है लेकिन दोस्तों कि आपको ये पता है कि अभी अभी आगमी इसको पता चला है कि V की खुबसूरती को देखने के लिए एक न्यूस रिपोर्टर ने बीच सड़क में V से फलर्ड करना स्टार्ट कर दिया और दोस्तों यही रही बलकि उस रिपोर्टर ने वी को अपने घर आने तक का भी इंविटेशन दे दिया था और ये सुनने के बाद वी काफी ज़ज़र शौक डो गए थे तो दोस्तों अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दू कि रिसेंटली ही हमारे वी एक रेडियो शो के होस्ट बने थे वो भी दो दिन के लिए जिसका नाम था MBC's Stary Night दोस्तों यहाँ पर बहुत ही सारे फोटोग्रफर्स और रिपोर्टर्स आये थे जो वी की एक पोटो खीशना चाहते थे और उनसे बाते करना चाहते थे हाला कि दोस्तों जहाँ इस शो की काफी सारी क्यूट वीडियोज वाइरल हुई जहाँ पर वी को अपने फैंस के साथ इंटरेक्ट करते हुए और उनके साथ पिक्स खिचवाते हुए देखा गया वही वी और एक रिपोर्टर के बीश का इंसिडेंट काफी जादा वाइरल हो गया दोस्तों एक्चली देखा गया कि जब वी वहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने अपने फेस पर हमेशा की तरह मास्ट लगाया हुआ था दोस्तों यह मास्ट लगाना बीटेस मेंबर्स के लिए कंपलसरी है और बहुत इंपोर्टेंट भी है क्योंकि वह काफी जगा पर काफी सारे लोगों से मिलते हैं और कोविट का खत्रा अभी भी हर जगा मन रहाया हुआ है ऐसे में बीटेस को अपनी सेफटी के लिए मास्ट अगाना काफी ज़रूरी हो जाता है लेकिन दोस्तों एक निउस रिपोर्टर ने वी से रिक्वेस्ट करी कि वो अपने मास्ट को हटा दे हाला कि जब उन्होंने वी से ऐसा कहा तो वी ने उसका रिस्पॉंस देते वे उन्हें बताया कि क्या मेरा मास्क अगर इसे हटा दू तो क्या ये सही होगा दोस्तों रिपोर्टर ने इसके रिपलाई में बोला कि हाँ एक बार वो सिर्फ वी की फोटो खीचना चाते हैं क्योंकि मास्ट खटाने से पहले भी उन्हों ने बोला कि ये रूल्स के अगेंस्ट है। और यही नहीं बलकि वी ने ये भी बोला कि अगर उन्हें कुछ हो गया तो उसकी responsibility कौन लेगा। हाला कि दोस्तों इसके बाद रिपोर्टर ने जो जवाब दिया वो सब के होश उड़ा देने वाला था। दोस्तों जैसे ही वीनों से ये बात बोली उसने बोला कि इसलिए तो वो वी से बोल रहे हैं कि वो फटा-फट से अपना मास्क खटा दे ताकि फोटो ले ली जाए। और दोस्तों इसके जैसे बात उन्होंने बोला वी से कि वो उनके घर आ जाएं वो वी की रिस्पॉंसिबिलिटी उठाने को तयार है। हाला कि दोस्तों उस रिपोर्टर का ये जवाब सुनने के बाद वी काफी शौक्ड हो गए थे और अपना मास्क उतारते उतारते उनकी आँखों से दिख रहा था कि वो इस अनेक्सपेक्टेड आंसर को लेकर काफी जादा बलश भी कर रहे थे। क्योंकि दोस्तों वी को एक्सपेक्टेड नहीं था कि बीच सड़क पे कोई निउस रिपोर्टर उनको ये चीज़ बुलेगा। हाला कि जब ये वीडियो आर्मी के बीच में काफी वाइरल हो गई तो उन्हें भी ऐसा लगा कि ये निउस रिपोर्टर शायर बीटेस की काफी बड़ी आर्मी होगा तब ही इसने वी को अपने घर बुलाने तक ही बात कर दी। हाला कि दोस्तों इसके साथ भी का ये मुमेंट काफी ज़दा वाइरल हुआ और आर्मी इसको ये चीज़ बहुत ज़दा फ़नी और इंट्रेस्टिंग भी लगी। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने इस इंसिडेंट के बार में पहले सुना था या फिर नहीं और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और पहले आइकन को प्रेस करना ना भूले मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में